असलावलेकुम फ्रेंड वेलकम बैक टू अनदर इंट्रेस्टिंग वीडियो फ्रेंड और की इस वीडियो में मैं आपको बताना जा रहा हूं कि आप अपने गूगल एडवर्ड का अकाउंट कीवर्ड प्लैनर वीडियो की एस यो के लिए कैसे क्रियेट कर सकते हैं तो बि आपने सर्च बार में इंटर करके इसको सर्च कर देना है इसके बाद कुछ इस तरह से आपके सामने इंटर्फेश शो होने लगएगा यहां पर आपने क्या करना है कि आपने स्ट नो वाले आफ्ट पर क्लिक कर देना है start no वाले option पर click करते ही friends हमारे सामने आपका main जो account create करने का process start हो चुका है यहाँ पर आपने क्या गरना है कि आपने अगर gmail ID sign in की हुई ही या अपनी Google Chrome में तो आपके सामने कुछ इस तरह से farm open होकर आ जाएगा यहाँ पर friends मैं आपको एक चीज क्लियर करता चलो कि अगर आप PC या लैपटाप से ये काम कर रहे हैं तो आपका account easily create हो जाएगा लेकिन अगर आप ये account अपने mobile phone से create कर रहे हैं तो आपको थोड़ी सी परिशानी का यहाँ पर सामना करना पड़ सकता है लेकिन अगर आपको कोई भी परिशानी mobile phone से account create करने के लिए पेश आ रहे है तो आप हमें Instagram पर follow करके वहाँ पर हमसे बात कर सकते हैं हम आपको personally account ये वाला create करके दे देंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपने क्या करना है कि simply आपने इसको थोड़ा सा scroll down करना है scroll down करने के बाद यहाँ पर friends आपको एक option show हो रहा है switch to export mode यहाँ पर friends हम अपने keyword planner के लिए account create करना चारे हैं यानि किसी भी campaign को run किये बगएर ही हम ये account create करेंगे तो आपने यहाँ पर क्या करना है switch to export mode पर click कर देना है जैसे ही आप इस पर click करेंगे आपके सामने new campaign create करने का option show होगा तो अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि आपने यहाँ से कौन सा step follow करना है कि बिना campaign के ही हम अपना account create कर लेंगे तो यहाँ पर आपने भी इसको थोड़ा सा नीचे scroll करना है scroll करते ही आपको यहाँ पर एक नीचे option show होगा create an account without campaign यहाँ पर आपने click कर देना है जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से इसका confirm your business का information show होने लगेगी यहाँ पर आपने क्या करना है कि आपने yes वाले option पर click करके तो यहाँ पर आपने क्या करना है कि simply यहाँ पर आपने explore your account वाले option पर click कर देना है जैसे ही आप यहाँ पर explore your option वाले option वाले option पर click करेंगे तो आपका account का जो interface है main home page है वो open होकर आ चुका है जी हाँ फ्रेंड्स तो देख रहे हैं कि आप यहाँ पर हमने google adword का account बिना किसी campaign को run किये ही successfully create कर लिया है तो यहाँ पर आप अपने keyword planner के लिए यहाँ पर tools and static पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देख रहे हैं keyword planner को आपने ऐसे open कर लेना है तो आप यहाँ से difference किसम की SEO और keyword planner के लिए searching कर सकते हैं नेक्स वीडियो में हमने देख भी हैंगे कि आप इस keyword planner को actually में use कैसे कर सकते हैं तो उमीद कर तो आप फ्रेंड्स और कि यह वीडियो google adword का account कैसे create करना है आपको पसंद आए होगी वीडियो को like जरूर करें चैनल पर नहीं हो तो subscribe गरें ताके हर आने वाले इसी तरह की informative वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच रहे हैं तो मिलते हैं कि स्थे नेक्स वीडियो फ्रेंड्स अलाफीज थैंक्स फॉर वाचिंग